राजभर ने गाजीपूर में अजीबो गरीब बयान दिया सुभास्पा के राश्ट्री अध्यश ओम प्रकाश राजभर ने अपने कारिकर्ताओं को समोधित करते हुए कहा कि सदन में 90 फीसदी पागल बैठे हैं और अपने बिगडे बोल और विवादत बयानों के दमपर चर्चा में रहने वाली ओम प्रकाश राजभर गाजीपूर के चंदन बहा इलाका में कारिकर्ता सम्मेलन को समोधित कर रहे थे सुभाशपा के इस कारिकर्ता सम्मेलन में जहां शोशल डिस्टेंसिंग के नियमों की जमकर धज्या उड़ाए गई तो वहीं कारिकर्ताओं को सम्मोधित करते हुए राजभर ने विजेपी को भारती जूट पार्टी बताया पूर्व मंत्री राजभर इतने पर ही नहीं रुके उन्होंने पीम नरेंदर मोधी और सीम योगी पर भी अभधर टिपड़ियां की है बता दे कि ओम्रेकाश राजभर ने सजर में बैठे 90 फीसिदी लोगों को पागल करार किया है और तक्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि यहां पर शोशल डिस्टेंसिंग की किस तरीके से धज्जियां उड़ाई जा रही है चेहरे पर किसी के मास्क नहीं है कोविड-19 के किसी भी प्रोटोकॉल का यहां पर फालन नहीं किया जा रहा है और फिर बयानबादी भी की जा रही है कि सदन के दबते फेसदी लोगों को पागल बता दिया और इतने में ही नहीं रुके पियमोदी और सियम योगी के उपर भी अभधर टिपडियां की है अभी पूरे उतर प्रदेश ने उतर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ जी का बयान आया कि पांच साल संभीदा पर छे साल में पेस्टोगा 60% अंग उसके बात अब सरकारी नहीं करिये मुख्यमंत्री का बयान आता है कि अधिक्ति सियम का बयान आया है कि विरोधी लड़ावत में अंग में प्रदान मंत्री अपने भारे से बयान दे रहे हम दो काते कि दुनिया में अधो कोई खुटा नेता है ये दुनिया में नंबर एक का गूबर भी स्बात को बोलता है कि नंबर एक का जुटा दुनिया में कोई है तो उसका नाम नरितर मुगी है और जब हसे जाए